लास्ट दो चैप्टर में हम गवर्नमेंट के दो ब्रांचेज एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेचर के बारे में पढ़ चुके हैं। इस चैप्टर में हम गवर्नमेंट के तीसरे ब्रांच judiciary के बारे में पढ़ेंगे। इसका स्ट्रक्चर कैसा है, फंक्शन क्या है, Independent Judiciary का क्या मतलब है, इन सब चीज़ों को एक एक करके समझेंगे। अगर आपको पिछले चैप्टर्स देखने हैं तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। सबसे पहला कि Independent Judiciary क्या होता है और इसकी ज़रूरत क्या है। ज़रूरी इसलिए है क्योंकि किसी भी सोसाइटी में हमेशा कुछ ना कुछ डिस्प्यूट्स होते रहते हैं, तो इस डिस्प्यूट्स को सॉल्व करने के लिए ज़रूरी है कि एक इंडिपेंडेंट बॉडी हो जो लॉ के अकॉर्डिंग इन झगड़ों को सुलझाए। तो judiciary वैसा ही एक बॉडी है जिसका मेन फंक्शन है रूल ऑफ लॉ को इंश्योर करना, मतलब जो कानून है वो सुप्रीम है, ना कि कोई इंडिविजुअल या कोई ग्रुप। लेकिन ये सब करने के लिए judiciary किसी भी तरह के पॉलिटिकल प्रेशर से इंडिपेंडेंट होना चाहिए। इंडिपेंडेंट होने का क्या मतलब है? Independent Judiciary का मतलब है गवर्नमेंट के बाकी ब्रांचेस जैसे एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेचर judiciary को अपना काम करने से न रोक सके या judiciary का जो भी डिसीजन हो उसमें इंटरफेयर न कर सके। जो जजेस हैं उन पे गवर्नमेंट के किसी ब्रांच का कंट्रोल नहीं होना चाहिए, वो अपनी ड्यूटी बिना किसी फियर और फेवर के कर सके। लेकिन अब Independent Judiciary का मतलब ये नहीं है कि judiciary मनमाने ढंग से कुछ कर सकती है या वो अकाउंटेबल नहीं है। Judiciary भी डेमोक्रेटिक स्ट्रक्चर का ही एक पार्ट है, इसलिए कॉन्स्टिट्यूशन और कंट्री के लोगों के प्रति उसकी जवाबदेही है। मतलब judiciary जो भी काम करेगा कॉन्स्टिट्यूशन के दायरे में रह के ही करेगा। अब है कि judiciary को इंडिपेंडेंस दिया कैसे जाता है, तो Indian Constitution में कुछ ऐसे प्रावधान हैं जिससे ये इंश्योर किया गया है। पहला कि लेजिस्लेचर को जजेस के अपॉइंटमेंट के प्रोसेस में इन्वॉल्व नहीं किया गया है, ताकि अपॉइंटमेंट में पार्टी पॉलिटिक्स ना आए और कौन किस पॉलिटिकल पार्टी के प्रति कितना लॉयल है इस बेसिस पे उसे जज न बनाया जाए। दूसरा कि जजेस का टेन्योर फिक्स होता है, जब तक रिटायरमेंट का एज पूरा ना हो तब तक वो जज रह सकते हैं। इससे वो बिना इस डर के कि उन्हें हटा दिया जाएगा वो अपना काम कर सकते हैं। कुछ एक्सेप्शनल केस में जजेस को हटाने का भी प्रोसेस कॉन्स्टिट्यूशन में दिया गया है, लेकिन उस प्रोसेस को काफ़ी डिफिकल्ट बनाया गया है। तीसरा कि judiciary एग्जीक्यूटिव या लेजिस्लेचर पे फाइनेंशियली भी डिपेंडेंट नहीं है, मतलब जजेस को जो सैलरी या अलाउंस दिया जाता है उसको लेजिस्लेचर में अप्रूव करने की जरूरत नहीं है। हमने पढ़ा था कि गवर्नमेंट को पैसे खर्च करने के लिए लेजिस्लेचर में बजट पास करवाना होता है, लेकिन इस केस में बजट पास हो या ना हो उससे फर्क नहीं पड़ता है। इस सब के अलावा जजेस को उनके किसी भी डिसीजन या एक्शन के लिए पर्सनली क्रिटिसाइज नहीं किया जा सकता है। कोर्ट का अपमान करने पर जज पनिशमेंट भी दे सकते हैं। पार्लियामेंट में भी जजेस के डिसीजन को और उसके काम को लेकर डिस्कशन नहीं किया जा सकता है। एक एक्सेप्शन है जब जज को हटाने का प्रोसेस चल रहा हो, उस समय डिस्कस किया जा सकता है। इन सब प्रोटेक्शन से ये इंश्योर किया जाता है कि जज किसी भी तरह के दबाव या भय से मुक्त होकर अपना काम कर सके या जजमेंट दे सके।
जजेस के अपॉइंटमेंट को लेके हमेशा पॉलिटिकल कंट्रोवर्सी बना रहता है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट में जज कौन है इससे बहुत फर्क पड़ता है। कॉन्स्टिट्यूशन के किसी एक ही प्रोविजन को दो अलग अलग जज अलग अलग तरीके से एक्सप्लेन कर सकते हैं। Judiciary ज़्यादा एक्टिव है या कंट्रोल में है, इससे लेजिस्लेशन पे भी बहुत फर्क पड़ता है। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के अपॉइंटमेंट में ये ट्रेडिशन है कि सुप्रीम कोर्ट का जो सबसे सीनियर मोस्ट जज होता है उसे सीजेआई अपॉइंट किया जाता है। बस दो बार ऐसा नहीं हुआ है। 1973 में जब तीन सीनियर जज से पहले ए एन रे को सीजेआई बनाया गया और 1975 में जब जस्टिस एच आर खन्ना के जगह जस्टिस एम एच बेग को सीजेआई बनाया गया। सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के बाकी जजेस को सीजेआई से कंसल्ट करके प्रेसिडेंट के द्वारा अपॉइंट किया जाता था, जिसका मतलब है कि final authority council of ministers के पास है, क्योंकि प्रेसिडेंट जो करते हैं वो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के एडवाइस पे ही करते हैं। तो 1981 से 1998 के बीच ये मैटर कई बार सुप्रीम कोर्ट के पास आया, जिसमें पहले सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि सीजेआई के रिकमेंडेशन को रिजेक्ट किया जा सकता है। फिर अगले केस में कहा कि कंसल्टेशन का मतलब है कंकरेंस, यानी सिर्फ कंसल्ट नहीं करना है, सीजेआई की और सुप्रीम कोर्ट के दो सीनियर जज की सहमति भी होनी चाहिए। मतलब डिसीजन इस बार judiciary के फेवर में था। अगले केस में इसको बढ़ा के कर दिया गया सीजेआई प्लस सुप्रीम कोर्ट के चार सीनियर जज। तो फाइनल यही सिस्टम है कि ये सीनियर जजेस का ग्रुप नेम रिकमेंड करेगा और प्रेसिडेंट काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के एडवाइस पे जजेस को अपॉइंट करेंगे। तो इसमें इस ग्रुप का इंपॉर्टेंस बहुत है। सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट जजेस के रिमूवल का प्रोसेस काफी डिफिकल्ट बनाया गया है। रिमूवल का दो ग्राउंड है, प्रूवन मिसबिहेवियर, मतलब कुछ मिसबिहेवियर प्रूफ हो, फॉर एग्जाम्पल अपने पावर का गलत इस्तेमाल कर रहे हो, और दूसरा इनकैपेसिटी, मतलब वो अपने काम को करने में इनफ केपेबल नहीं है। इसके बाद पार्लियामेंट के दोनों हाउस में स्पेशल मेजोरिटी से एक मोशन पास करवाना होता है। स्पेशल मेजोरिटी मतलब टोटल स्ट्रेंथ का 50% मेजोरिटी और प्रेजेंट एंड वोटिंग मेंबर्स का टू थर्ड मेजोरिटी। आज तक सिर्फ एक सुप्रीम कोर्ट के जज को हटाने का अटेम्प्ट किया गया है और वो भी अनसक्सेसफुल। 1991 में वी रामास्वामी के ऊपर पब्लिक फंड को पर्सनल काम के लिए यूज करने का चार्ज था और इंक्वायरी में चार्ज प्रूफ भी हो गया। लोकसभा में प्रेजेंट एंड वोटिंग का टू थर्ड मेजोरिटी सपोर्ट भी मिल गया, लेकिन कांग्रेस पार्टी के 209 मेंबर्स ने वोट ही नहीं डाला, जिससे टोटल स्ट्रेंथ का 50% मेजोरिटी नहीं मिला और मोशन पास नहीं हो पाया। हाईकोर्ट जज के रिमूवल का भी अब तक दो तीन केस ही है। नेक्स्ट है structure of the judiciary. Indian judiciary के स्ट्रक्चर के लिए टर्म यूज होता है सिंगल इंटीग्रेटेड judiciary, मतलब एक ही judiciary सिस्टम है, सेंटर और स्टेट का judiciary अलग अलग नहीं है। कुछ कंट्रीज में डुअल judiciary भी होता है, जैसे यूएसए। इस चार्ट से डिफरेंस क्लियर हो जाएगा। ये है यूएसए का judiciary सिस्टम, जिसमें फेडरल सिस्टम अलग है और स्टेट का सिस्टम अलग है। और ये है इंडियन judiciary, इसमें सब जुड़ा हुआ है। सबसे ऊपर एक Supreme Court of India जो हाईएस्ट कोर्ट है, उसके नीचे हाई कोर्ट जो लगभग हर स्टेट या यूनियन टेरिटरी में है, और उसके नीचे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट और फिर सबऑर्डिनेट कोर्ट है। कोई भी केस नीचे से शुरू होकर अपील के थ्रू सुप्रीम कोर्ट तक जा सकता है। हाँ, अगर बात फंडामेंटल राइट की है तो डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट में जा सकता है।
इंडिया के सुप्रीम कोर्ट को वर्ल्ड का one of the most powerful court माना जाता है। पावरफुल इस सेंस में कि Indian Constitution के अकॉर्डिंग सुप्रीम कोर्ट के पावर्स का स्कोप बहुत ज़्यादा है। यहाँ सुप्रीम कोर्ट का चार स्पेसिफिक जुरिस्डिक्शन बताया गया है। Original jurisdiction, appellate jurisdiction, writ jurisdiction और एडवाइजरी जुरिस्डिक्शन। ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन मतलब वैसा केस जिससे डील करने का पावर सिर्फ सुप्रीम कोर्ट के पास है, किसी हाई कोर्ट या लोअर कोर्ट के पास नहीं है। अगर सेंटर और स्टेट के बीच या दो या दो से अधिक स्टेट के बीच कोई डिस्प्यूट है तो ये सुप्रीम कोर्ट का ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन का पार्ट है, इसलिए इसका फैसला सिर्फ सुप्रीम कोर्ट ही कर सकता है। रिट जुरिस्डिक्शन के बारे में हम ऑलरेडी फंडामेंटल राइट्स वाले चैप्टर में पढ़ चुके हैं। अगर किसी का फंडामेंटल राइट्स वायलेट हो रहा है तो वो सीधा सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट से मदद मांग सकता है और कोर्ट रिट इशू कर सकता है। रिट इशू करने का पावर हाई कोर्ट के पास भी होता है। एपिलेट ज्यूरिसडिक्शन मतलब हाई कोर्ट या लोअर कोर्ट के डिसीजन के अगेंस्ट सुप्रीम कोर्ट में अपील किया जा सकता है। सुप्रीम कोर्ट उस केस को दोबारा चेक करेगा और अगर उसे लगा कि लोअर कोर्ट ने किसी लॉ या कॉन्स्टिट्यूशन के किसी आर्टिकल का सही से एक्सप्लेनेशन नहीं दिया है तो वो सही एक्सप्लेनेशन देके डिसीजन को चेंज भी कर सकता है। हाई कोर्ट के पास भी अपने लोअर कोर्ट के ऊपर एपिलेट ज्यूरिसडिक्शन होता है। लास्ट है एडवाइजरी ज्यूरिसडिक्शन। इसका मतलब है कि प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया किसी भी ऐसे इंपॉर्टेंट मैटर को जिसमें कॉन्स्टिट्यूशन के इंटरप्रिटेशन की जरूरत है, मतलब एक्सप्लेन करने की जरूरत है, तो उसको सुप्रीम कोर्ट को रेफर कर सकते हैं और उनसे एडवाइस मांग सकते हैं। हालांकि सुप्रीम कोर्ट एडवाइस देने के लिए बाउंड नहीं है, मतलब मना भी कर सकता है, और अगर कुछ एडवाइस देता है तो प्रेसिडेंट भी उसे एक्सेप्ट करने के लिए बाउंड नहीं है। तो सवाल है कि जब कोई कुछ मान ही नहीं रहा है तो इसका मतलब क्या है? तो इसके दो फायदे हैं। पहला कि गवर्नमेंट किसी इंपॉर्टेंट मैटर या लॉ पे सुप्रीम कोर्ट से लीगल ओपिनियन ले सकती है ताकि बाद में कोई अननेसेसरी प्रॉब्लम ना आए, और दूसरा कि सुप्रीम कोर्ट के एडवाइस के अकॉर्डिंग उसमें उचित बदलाव भी कर सकती है। यहाँ दो और आर्टिकल का जिक्र है जिससे सुप्रीम कोर्ट के पावर का पता चलता है। आर्टिकल 143 जो कहता है कि सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन पूरे इंडियन टेरिटरी पे लागू होगा और यहाँ के हर कोर्ट पे ये डिसीजन बाइंडिंग होगा। और आर्टिकल 137 जो कहता है कि सुप्रीम कोर्ट अपने जजमेंट को दोबारा रिव्यू करके चेंज भी कर सकता है। नेक्स्ट है Judicial Activism. कहा जाता है कि Judicial Activism की वजह से judiciary के फंक्शन में बहुत चेंज आया है और वो ज़्यादा पीपल फ्रेंडली हुआ है। Judicial Activism का सिंपल मतलब है जब judiciary अपने काम करने के तरीके में ज़्यादा एक्टिव हो जाए, मतलब लोगों के राइट्स को प्रोटेक्ट करने के लिए एस्टेब्लिश्ड लॉ के बियॉन्ड जाके कुछ स्टेप्स ले। जैसे एक एग्जांपल है केशवानंद भारती केस, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने कॉन्स्टिट्यूशन के बेसिक स्ट्रक्चर की बात कही कि पार्लियामेंट कॉन्स्टिट्यूशन में कुछ भी बदलाव कर सकता है लेकिन इसके बेसिक स्ट्रक्चर को नहीं बदल सकता है। अब ये बेसिक स्ट्रक्चर जैसा कोई सिद्धांत पहले नहीं था, तो ये Judicial Activism का एक एग्जाम्पल है। इंडिया में Judicial Activism का सबसे मेन इंस्ट्रूमेंट है पीआईएल यानी पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन।
नॉर्मल लॉ के अकॉर्डिंग कोई व्यक्ति तब कोर्ट जा सकता है जब उसके अपने राइट का वायलेशन हुआ हो या बेसिकली वो डायरेक्टली केस में इन्वॉल्व हो। लेकिन 1979 के अराउंड एक नया ट्रेंड देखने को मिला जब कोर्ट ने वैसे केसेस लिए जिसमें कोई और व्यक्ति किसी और के बिहाफ पे केस फ़ाइल कर रहा है। मतलब ए के राइट का वायलेशन हो रहा है तो ए कोर्ट नहीं जा रहा है, उसके बदले बी केस फ़ाइल कर रहा है कि ए के राइट का वायलेशन हो रहा है। अब चूँकि ये पब्लिक के इंटरेस्ट की यानी पब्लिक के बेनिफिट की बात है, इसलिए इसे पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन या हिंदी में जनहित याचिका कहते हैं। कुछ ऐसे केसेस थे जैसे 1979 में एक न्यूज़पेपर आर्टिकल जो अंडर ट्रायल प्रिजनर्स के राइट का कैसे वायलेशन हो रहा है इस बारे में था, उसकी बेस पे सुप्रीम कोर्ट ने पिटिशन फ़ाइल किया। और 1980 में तिहाड़ जेल के प्रिजनर्स ने अपने ऊपर हो रहे टॉर्चर को एक लेटर के थ्रू सुप्रीम कोर्ट को बताया और सुप्रीम कोर्ट ने केस फ़ाइल किया। इस सब के बाद जो एक्टिविस्ट थे, वो इन्वायरमेंट के प्रोटेक्शन के लिए, गरीबों के बेटर लाइफ कंडीशन के लिए और भी कई ऐसे इशू जो पब्लिक इंटरेस्ट का था, उसे judiciary के सामने लाने लगे और यहाँ से पीआईएल Judicial Activism का इंपॉर्टेंट टूल बन गया। Judicial Activism का फ़ायदा यह है कि पीआईएल के थ्रू कोर्ट वैसे लोगों का भी केस ले सकता है जो खुद कोर्ट जाने में सक्षम नहीं है या उन्हें पता ही नहीं है कि उनका राइट क्या है और कब राइट वायलेट हो रहा है, स्पेशली पुअर पॉपुलेशन। तो इससे जुडिशियल प्रोसेस डेमोक्रेटाइज हुआ है, मतलब सबके लिए अवेलेबल हुआ है। एग्जीक्यूटिव्स की अकाउंटेबिलिटी भी बढ़ी है, इलेक्शन ज़्यादा फ्री और फेयर हुआ है, लेकिन इस प्रोएक्टिव judiciary का नेगेटिव साइड भी है। पहला तो ये कि इससे judiciary पे बहुत बर्डन आ जाता है और दूसरा कि ये सेपरेशन ऑफ़ पावर के अगेंस्ट है, क्योंकि इसमें judiciary कई बार वो काम कर रहा है जो लेजिस्लेचर या एग्जीक्यूटिव का काम है। तो Judicial Activism और सेपरेशन ऑफ़ पावर हमेशा एक डिबेट का टॉपिक बना रहता है। Judiciary इंडिविजुअल के राइट्स को प्रोटेक्ट करता है। इसके लिए कॉन्स्टिट्यूशन में दो तरीका दिया गया है। एक है रिट इशू करना, जो आर्टिकल 32 में सुप्रीम कोर्ट को और आर्टिकल 226 में हाई कोर्ट को दिया गया है। दूसरा है आर्टिकल 13, जिसमें है कि अगर कोई लॉ फंडामेंटल राइट को वायलेट कर रहा है तो उसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर दिया जाएगा, यानी वो लॉ खत्म हो जाएगा। यहीं से एक टर्म आता है जुडिशियल रिव्यू। अभी जो हमने Judicial Activism पढ़ा वो भी जुडिशियल रिव्यू का ही एक तरीका है। जुडिशियल रिव्यू को judiciary का सबसे इंपॉर्टेंट पावर माना जाता है। इसका मतलब है कि सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट किसी भी लॉ को रिव्यू कर सकता है कि वो कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग है या नहीं, और अगर कोर्ट को लगता है कि वो कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग नहीं है तो उसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर सकता है। हालाँकि ये specific word judicial review constitution में मेंशन नहीं है, लेकिन अलग अलग आर्टिकल से इनडायरेक्टली ये पावर judiciary को दिया गया है। फॉर एग्जाम्पल आर्टिकल 13 कॉन्स्टिट्यूशन में स्टेट और सेंटर के बीच पावर को डिस्ट्रीब्यूट किया गया है, तो अगर उससे रिलेटेड कोई इशू है, सपोज सेंटर ने कोई ऐसा लॉ बना दिया जो स्टेट को लगता है कि वो स्टेट लिस्ट का सब्जेक्ट है, तो वो सुप्रीम कोर्ट जा सकता है। सुप्रीम कोर्ट केस को रिव्यू करेगा और अगर ऐसा है तो उसे अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर सकता है। इसका मतलब अगर कोई लॉ फंडामेंटल राइट्स या फेडरल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर को वायलेट कर रहा है तो सुप्रीम कोर्ट के पास उसे रिव्यू करने का और उसे अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर करने का पावर है। तो रिट इशू करना, केस को रिव्यू करना, पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन, इन सब के कारण ही इंडियन judiciary को काफ़ी पावरफुल माना जाता है।
Indian constitution limited separation of power और चेक्स एंड बैलेंस पे बेस्ड है। मतलब गवर्नमेंट के हर ऑर्गन के लिए क्लियर कट फंक्शन डिवाइडेड है। लेजिस्लेचर लॉ बनाएगा और जरूरत पड़ने पे कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड करेगा, एग्जीक्यूटिव लॉज को इंप्लीमेंट करेगा और judiciary झगड़ा सुलझाएगा और चेक करेगा कि जो लॉ बना है वो कॉन्स्टिट्यूशन के प्रोविजन के अकॉर्डिंग है या नहीं। इतने क्लियर कट पावर डिवीजन होने के बावजूद भी judiciary का पार्लियामेंट और एग्जीक्यूटिव से कॉन्फ्लिक्ट बना रहता है। हमने फंडामेंटल राइट वाले चैप्टर में पढ़ा था कि कैसे राइट टू प्रॉपर्टी को लेके और पार्लियामेंट कॉन्स्टिट्यूशन को कितना अमेंड कर सकती है, इसको लेके पार्लियामेंट और judiciary के बीच एक लंबा बैटल चला था। इस सब के अलावा और भी कॉन्फ्लिक्ट्स थे, जैसे प्रिवेंटिव डिटेंशन को लेके, जॉब में रिजर्वेशन को लेके, और अगर गवर्नमेंट किसी के प्राइवेट प्रॉपर्टी को पब्लिक पर्पस के लिए यूज़ करना चाहती है तो उसे कितना कंपेंसेशन देना होगा, इसको लेके। 1973 में केशवानंद भारती केस का जजमेंट आया, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि कॉन्स्टिट्यूशन का एक बेसिक स्ट्रक्चर है और इसे कोई भी वायलेट नहीं कर सकता है और न ही पार्लियामेंट इसे अमेंड कर सकता है। इससे judiciary और लेजिस्लेचर के बीच के रिलेशन को रेगुलेट करने में बहुत मदद मिली। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि right to property basic structure का पार्ट नहीं है, इसलिए इसे अमेंड किया जा सकता है। और एक बात और कहा कि क्या-क्या बेसिक स्ट्रक्चर का पार्ट है ये हम समय-समय पे बताते रहेंगे। इस सब के बाद भी कुछ इश्यूज अभी भी है, जैसे क्या judiciary लेजिस्लेचर के फंक्शनिंग में इंटरवीन कर सकता है? सपोज लेजिस्लेचर के किसी मेंबर को सस्पेंड किया गया, क्या इस मैटर को सुप्रीम कोर्ट चेक कर सकता है? कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से देखें तो नहीं कर सकता है, लेकिन ऐसे केसेस हुए हैं जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने इंटरवीन किया है। सिमिलरली कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग किसी भी लेजिस्लेचर में जजेस के डिसीजन को या फंक्शन को डिस्कस नहीं किया जा सकता है, लेकिन ऐसा भी कुछ केस में हुआ है। तो यहाँ भी Judicial Activism और सेपरेशन ऑफ पावर का डिबेट है। इन इश्यूज से यह पता लगता है कि गवर्नमेंट के तीनों ऑर्गन्स के बीच में एक प्रॉपर बैलेंस और सेपरेशन ऑफ पावर कितना जरूरी है, ताकि कोई भी ऑर्गन एक दूसरे के फंक्शनिंग में इंटरफेयर ना कर सके।